नमस्कार, जय हिंद, प्रणाम सभी साथियों को। एक बार पुनः सभी का स्वागत, अभिनंदन है दोस्तों। जैसा कि आप सभी साथियों को पता होगा कि मार्च से लगाकर पिछले माह जब मार्च था तो जो सेकंड अपवर्ड लिस्ट जारी हुई थी, फिर उसके बाद तीसरी को लेकर चर्चा बनी थी और इस बार तीसरी से संबंधित जो भी सूचना आप सभी ने देख भी ली होगी, उसको थोड़ा सा व्याख्यात्मक तरीके से मैं थोड़ा आपको बता देता हूं कि क्या है क्या नहीं है। एक बार के लिए पहले जो न्यूज आई थी कि तीसरे चरण, तीसरी लिस्ट आएगी, उसके अंदर पंद्रह सौ विद्यार्थी समथिंग उनका चयन किया जाएगा। फिर एक न्यूज ये भी निकल कर आई थी कि सत्रह सौ के समथिंग विद्यार्थी हो सकते हैं। तो दो न्यूज लेकर आई थी, लेकिन दोनों अखबार की कटिंग थी वो। लेकिन पद तो मानकर चले पंद्रह सौ सत्रह सौ सीटें खाली थी, पद नहीं सॉरी सीटें जो खाली थी वो पंद्रह सौ से सत्रह सौ सीटें खाली थी। अब जो पंद्रह सौ सत्रह सौ सीटें थी उनको लेकर जो संशय बना हुआ है कि या पंद्रह सौ है या सत्रह सौ है, उनको लेकर आज बोर्ड ने अपनी ओर से एक स्टेटमेंट जारी किया है। इसमें लिखा है उन्होंने कि जो बीकानेर के द्वारा जो आयोजित थी परीक्षा, वो अभ्यर्थियों के लिए महत्वपूर्ण सूचना कि प्री डीएलएड परीक्षा 2023 के परिणाम के उपरांत आठ चार को संस्था आवंटन का तीसरा चरण अधिकृत वेबसाइट पर जारी किया गया था। सार्वजनिक हित में ऑनलाइन संस्था संस्था रिपोर्टिंग का कार्यक्रम निम्न अनुसार संशोधित किया जाता है। तीसरी लिस्ट को लेकर जो पंद्रह सौ या सत्रह सौ से लेकर जिसका रिपोर्टिंग को लेकर जो सूचना आई थी हमारे पास में आठ अप्रैल को, उसके ऊपर एक थोड़ा सा पुनः एक और स्टेटमेंट दिया है इन्होंने। इन्होंने कहा भी है, वही बातें हैं कि अगर आपने काउंसलिंग करवा रखी है तो आपको फीस जमा करवाने की आवश्यकता नहीं है। आठ तारीख से लगाकर उसकी जो दिनांक अवधि थी, जो आज जैसे पंद्रह तक थी, वो शायद मेरे हिसाब से पंद्रह या सोलह तक थी, उसको बढ़ाकर अब इक्कीस कर दिया है। यानी इक्कीस अप्रैल तक जिन विद्यार्थियों ने अभी भी जो विद्यार्थी सोए हुए हैं वो एक बार के लिए चेक कीजिएगा कि उनका तीसरी लिस्ट में नाम आया है कि नहीं आया है, क्योंकि आपके पास मैसेज आ गया होगा। और आजकल सोशल मीडिया का जमाना है और विद्यार्थी कई बार क्या होता है, व्हाट्सएप फेसबुक के ऊपर जो मैसेज आते हैं जिनकी वजह से वो विद्यार्थी इग्नोर कर देता है या देख नहीं पाता या फिर सभी को क्लोज कर देता है जिसकी वजह से। तो आपको बताना चाहूंगा मैं आप सभी साथियों को, आप एक बार के लिए जो विद्यार्थी सोए हुए हैं वो थोड़ा सा जाग जाइएगा दोस्तों, क्योंकि अब तीसरी लिस्ट के लेकर इन्होंने थोड़ी तारीख बढ़ाई है, इसका मतलब कुछ विद्यार्थी एक्टिव नहीं हुए हैं, हो ऐसा भी सकता है। तो इसलिए इन्होंने इक्कीस तारीख तक को इन्होंने कह दिया है कि अभ्यर्थी अपने दस्तावेज अपलोड कराएं बाईस अप्रैल तक। बाकी सेम ही डिटो है, वही की वही बातें हैं। तो उसको लेकर आज जो है वो आठ तारीख को जो अपलोड किया गया था, आज उसके मामले में कुछ संशोधन जो किया गया था समय को लेकर, वो ये था। यानी उसके तो आप सभी साथियों को पता भी है कि बहुत सारे विद्यार्थियों ने शायद आ, रिपोर्टिंग नहीं करवाई होगी, जिनका नाम आ गया होगा या फिर गौर नहीं की होगी। तो आप सभी के लिए ये महत्वपूर्ण सूचना है दोस्तों कि जिस भी विद्यार्थी को अगर मिल गया है कॉलेज तो अपना साल न गंवाते हुए बढ़िया तरीके से बीएसटीसी कीजिएगा। थर्ड ग्रेड अध्यापक बनने का एक आपके पास सुनहरा अवसर है। फिर भी आप एक बार के लिए चेक कर लीजिएगा, जिन विद्यार्थियों ने काउंसलिंग करवाई थी क्या पता उनका नाम आया हुआ हो, तो एक बार के लिए चेक करिएगा, क्योंकि आज अभी देर नहीं हुई है, पंद्रह ही हुई है, सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस काफी दिन पड़े हैं। आप चेक कर कर आप इनका नहीं, आज सोलह हो गई है, सॉरी भाई सोलह तारीख हो गई है आज। तो ये जो सूचना थी वो कल की थी जो आज डाली, आज हमने डाली है, टेलीग्रामों के माध्यम से भी हमने शेयर की थी, ये कल वाली सूचना है।
आज आपको इसके ऊपर मैंने अभी समय मिला तो मैंने सोचा एक बार के लिए क्या पता सोचने के बाद विचार विमर्श किया कि भी हो सकता है कि ये भी कारण हो सकता है, ये भी हो सकता है, बढ़ाने के पीछे यही कारण होता है। तो कहीं ना कहीं कोई विद्यार्थी अगर अब इस वीडियो को माध्यम से भी अगर किसी विद्यार्थी अपना गौर कर लेता है तो हम अपना उद्देश्य पूरा समझते हैं। दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। अगर आप फिर भी आगे की बीएसटीसी को लेकर अगर पिछली बार नहीं हुआ है तो कोई बात नहीं, आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। LEHAR CLASSES और तैयारी कर लो परिवार है वो आपके साथ हमेशा से जुड़ा हुआ है और जुड़ा रहेगा। BSTC 2024 को लेकर हमने आपके लिए बेहतरीन बुक आपके लिए सुव्यवस्थित हमारी तैयारी कर लो पब्लिकेशन की ओर से सभी अध्यापकों ने मिलकर आपके लिए निकाली है। आप ऑनलाइन भी ऑर्डर कर सकते हो या ऑफलाइन नजदीकी बुक स्टोर से कहीं से भी इस बुक को प्राप्त कर सकते हो। ऑनलाइन जब जिन विद्यार्थियों ने प्राप्त किया उनको कोर्स भी हमने पीछे ऑफर के अंतर्गत फ्री दिया था, निःशुल्क दिया था। तो आप इस मौके का समय समय पर फायदा जरूर उठाया करो दोस्तों। फिर मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। सभी साथी सेशन को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कीजिएगा। सभी को धन्यवाद। राम राम, खमा गणेशा।